आजमगर से शेलेनर कुमार सीनियर प्राइम रिपोर्टर की रिपोर्ट यहां खराब मौसम की वजह से हेलिकॉप्टर गिरा, पाइलट की मौत मची अफ्रात अफ्रीड आजमगर सरायमीर स्थित कुशाय फ्रीडुनपूर में सोमवार की सुबह एक हेलिकॉप्टर गिरने के बाद प्षेत्र में अफ्रात फ्री मच गई। आनल फानल सूचना मिलने के बाद मौके पर पुलिस कर्मी पहुंचे और दुढ़टना स्थलका जाय जा लिया। स्थानिय लोगों के अनुसार सोमवार की सुबह से ही आस्मान में बादल था और खराब मौसम के बीच आस्मान में हेलिकाप्टर अनियंत्रित होता नजर आया। देखते ही देखते यह खेतों की ओर अचानक तेजी से आने लगा तो ग्रामीन लोग भी आननल पानन मौके पर पहुंचे गए और राहत बचाव कार्य में जुट गए। पुलिस के अनुसार हादसे में एक पाइलट की मौत हो गई है। प्रशासन की ओर से बताया गया है कि हेलिकॉप्टर राइबरेली से नियमित प्रशिक्षन उरान के लिए निकला था। हेलिकॉप्टर पर एक पाइलट और एक प्रशिक्षु सवार थे। मौसम खराब होने के बाद अनियंत्रित होकर गिर कर मलवे में तबदील हो गया। इस बाबत जिला प्रशासन की ओर से संबंधित प्रशिक्षन केंडर को सूचना दे दी गई है। हादसे में जहां एक पाइलट ने दम तोर द ही मिला और हेलिकाप्टर जमीन से तक्राने के बाद तुकड़े तुकड़े हो गया। दुरभटना होने के बाद मौके से एक पाइलट का भी शव बरामत किया गया है। वहीं हादसे की जानकारी पुलिस को हुई तो मौके पर पहुंचे पुलिस कर्मियों ने शव को वहा पुलिस एवं प्रशासन के अधिकारी मौके पर रवाना हो गया है। हेलिकाप्टर के बारे में प्रशासनिक सूत्रों ने बताया कि यह राइबरेली से प्रशिक्षन उडान पर था। घटना सरायमीर कस्बा से साथ किमी। दूर फरिद दीनपोर कोलपुर कुशा गाउं के निकट हुई है। रामीनों ने बताया कि उस समय भीशन बारिश हो रही ही थी। आस्मान में तेज आवाज हुई तो लोग उपर देखे तो नजारा ने उन्ही कम पा दिया। असल में हेलिकॉप्टर हवा में बुरी तरह से अनियंत्रत था। रामीन अन्हुनी की आशन में गिरकर मलबे में बदल गया। उधर देर पैराशूट से कुदे व्यक्ति के मंजीर पट्टी गाउं में मिलने की सूचना है। SDM वागी शुक्ल ने बताया कि ग्राम प्रधान ने हेलिकॉप्टर गिरने वह एक व्यक्ति के मरने की सूचना दी है।